नमश्कार दोस्तों रोजना राश्य फल दखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें शाथी बेल आइकन को प्रिश कर दें तो आई दोस्तों आपकी राश्य से जुड़ से भी जानकारियां सबसे पहले आप तक पहुंशके और आप उन्हें देखकर अपने जीवन के उत्तम शुकों का लाब ले शुके तो आई दोस्तों के इशाथ आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं नौ अपरे दोजर्बायश के आपके राश्य फल के बारे में सबसे पहले दोस्तों जिनका भी यश में बर्तिदे है या फिर एनवर्सरी है आप शबीक मरत्रप से डेर शारे शुक काम नाएं आप दिन दुगनी रात चोगनी तरिके करें तो आई दोस्तों से के इशाथ बात करते हैं याश में गरों के सद्धिक एश होंगी क्या क्या यूग मनेंगे और इनके शबीक अश्र आपकी राश्य पर क्या होगा किन-किन चीज़ों को लेकर याश में आपको सावदाने नहोगा और आगीर कौन पहुंशे कारी आपके दोस्तों इन शनी वार का दिन रहेगा शुकरपश की अश्र में थी ती रहेगी और दोस्तों दोस्तों पूरुक शुलोच की रहेएगा रश simplify के आशह में और तो दोस्तों ध्याबय आपकोर together को धुब्यूश में ना करें तो दोस्तों है शुमिरेगा शुबा के 9 बच कर 22 मिट चले कर शुबा के 10 बच कर 5 मिट तक और दोस्तों चैनल माई दिन में तुन राश को प्रांथ करकर राश में संचार कर जाएंगे लोगों की कमजोरियों का पता लगाने से अच्छा है कि मनुष्य अपने दुर्गुनों और कमजोरियों का पता लगाए किसी को कभी दुख मत देना क्योंकि दी हुई चीज एक दिन हजार गुना होकर लोटती है दोस्तों अंदे अंदे का अगर नेत्यूत करेगा तो दोनों खाई में ही गिरेगा मुर्ग लोगों से कभी बैस नहीं करनी चाहिए वो पहले आपको अपने अस्तर पर ले आएंगे और फिर आपको अपने अनुभव से हरा देंगे इंसान के जिस्म का सबसे खुबसुरा धिस्सा होता है दिल और अगर वो ही साप नहीं हो तो चमकता चेहरे किसी काम का नहीं होता बोलने से फहले सब्द मनुष्य के वस में होते हैं परन्तु बोलने के बाद मनुष्य सब्दों के वस में हो जाता है जब तक आप अपनी शमस्याओं यों कटनायों की वज़ा दुसरे को मानते हैं तब तक आप अपनी शमस्याओं यों कटनायों को मिटा नहीं सकते पानी की तरह बनो जो अपना रास्ता स्वेंग बनाता है पत्थर की तरह नहीं जो दूसरों के रास्ता को भी रोक देता है जिस चीज़ को आपको ज़्यादा डर लगता है उसी चीज़ को करो डर हमेशा के लिए खत्म हो जाएगा तो चलिए इसे की साथ बात करते हैं आज की राश्यवल की देनी राश्यवल दोस्तों यश्मे अपना कोई भी कार करने से पहले उसकी पुर्योजना का प्रारूप बनाना आपको कारियों में गलती होने से बचाएगा किसी पेरिवेक्ति की आपको मादद करने पड़ सकती है प्रांदों दोस्तों आपको बता जें कि यश्मे मामा पक्चों के साथ संबंदों को खराब ना होने दें यह जो समय है आपके लिए आपका अधिकतर समय घर से बाहर वाईतित होगा और दोस्तों प्रांदों उसका कोई भी लाव दैग नतिजा आपके शामने यश्मे नहीं आएगे दोस्तों यह जो आपके लिए श्मे होंगी आर्थिक इस्तिति कुछ मंदी रहेंगी इसको प्रांदों यह श्मे आपको बता दें यह श्मे आप जो है महत्पुन श्मंदी कोई भी शकारतों के बात आपको इसमे पता भी चल सकती है जिस बात के बारे में आप काफी दिनो सिंतजार कर रहे थे दोस्तों उसी समधित प्रगति इसमें आपको नजर भी आएगी आपको बता दे कि परिवार से दूर रहने वाला व्यक्ति घर लोटने की कोशिश कर सकता है विदेश में रहने वाले व्यक्ति दोवरा आपको कोई अच्छी खबर यसमें मिल सकती है और आपके लिए समय होंगे आपको बता दे कि दोस्तों भावनोंतों ग्रूप से अपने आपको मजूद आप महसूर करेंगे तदा घर परिवार और वह शाय में उचित समाज़स भी इसमें बना रहेगा दोस्तों कुछ शमय अपने रूची प्रून कारियों में श्रमय को उत भी बैतर होंगे दोस्तों किसी बात पर जिद करने या पिर अड़ जाने शी आपके काम खराब हो सकते हैं तो दोस्तों इस बात को इसमें आपको अत्य ध्यान रखने की आवरश्यत्रा होंगी किस्य मित्र के शाथ बैचार भिशं करना की शमर्शाओं का हल निकाल सकता है दोस्तों यश्व में संतान की गतिदियों पर आपको नज़ा रखना अतियाऊश्य होगा। और इसके उप्राहन दोसों यह शुमए, आपको बता दें कि दोस्तों आपके प्रत्न की यह शुकी प्राप्ति होगी विध्यारतियों के लिए यह शकार्तमक फल देने वाला शुमे होगा, दोस्तों सरकारी नोकृरिक के चाहा रखने वालों के लिए भी काम से समझे ख़़ खबर भी अच्छा सुजना भी यह में मिल सकता है और इसको प्राहन दोस्तों यह में आपको बता दे कि शुरुआत में आपके महत्पुन काओं से जुड़ी सभी उजनाई बनने वाली है क्योंकि दोस्तों इसके बाद जो समय होंगे आपके लिए उतना आपके पक्ष में न आपको बता देन कि आपको ब्रखना देना चाहिए त Vorteil में आपको वर्द्धि आपको करना चाहिए आतमकेंद्रित होने के बजाए आपको समाजिक टाप फारेवरी गतुद्यों में भी रुज़ान यह चाहिए और इसको प्लाह दोस्तों निक्ते हैं आपकी अपक Krinsky कि दोस्तों मौज मस्ती पर जर्रत से अधिक किया पेशा खर्च आपके लिए खराब हो शकता है दोस्तों खर्चा आपके लिए तकलिफ दायक या फिर तकलिफ फैदा कर सकता है आपको बता दे कि पेशे और व्यक्तियत जिवन संब्रित अधिक जागरुता जो है दिखने की आवश्यक्ता है इसमें हो सकती है इसको प्राद दोस्तों आपको बता दे कि आप बना तराव यसमें कम हो रहा है फिर भी दोस्तों काम पर आप पूरी तरश्य ध्यान यसमें नहीं दे पाएंगे और इसके उज़र से आपको नुक्षान होने की आश्रम का बन रही है तो दोस्तों खास कर इससे आपको यसमें सावधन रहने की आवश्यक्ता है अपने ध्यान पर आपको जो है अपने काम पर आपको ध्यान केंदित करने के यह में आवश्यक्ता होंगी अपको बदा दे हैं समय को नश्ट ना करें तथा अपनी योजनाओं को तुरंट जुह किरन विद करें यह आपके लिए बैतर होंगी बाहरी गत्यों में भी आपको यसमे अस्टपेक्च नहीं करना चाहिए बाहरी व्यक्तियों का अस्टपेक्च भी आपके लिए यसमे परिशानी का कारण बने दोस्तों इंणसे सावधार है आपको अपने गुच्श के बजाए शंती पून तारीके से परस्तियों को शवालने की जुरत होंगी दोस्तों पक्ष में वहने की समयनों जहें। बहुत ही कम होगी और उस्छे में आपको नुक्शा लेँंगे। तो दोस्तों, जितना हो से के समयन समस्या को घर बैड़ करें। और इसको प्राहन दोस्तों यहिश्व में अगर आपके वहिशाई को लेकर बात करें अर्थात आपकी केरियर की तो दोस्तों यहिश्व में आए के साथ साथ खर्चों की विया दित्ता रहेंगी वहिशाई का स्तलफर कारी परणाली में बहुत अच्छा बदलावी आने के सम होना बन रही है पब्लिक रिलेस्टन्स राखने वालों के लिए बहुत अच्छा खबर इसमें आपको मिल सकता है दोस्तों वायोशाय समद्धी नए स्रोथ भी इसमें उत्पन हो सकते हैं आपको बता दें कि जो लोग हैं आपके संपर्क में रहेंगे और नोकुली में किसी परकार की तरक्य भी अश्में आपको दिल आने वाले हैं और इसको पराहण दोस्तुमें आपके केरियर के लिए जो समय होंगी आपके वायोशाय करीश तरी समय होंगे आपको बदा दें कि कारशेतर में काम से समद्धेद कोई नुकसान होने की भी असंका बन रही है दोस् आपको अपने ओफिस के काम का विस्यज ध्यान देना चाहिए यह आपके लिए बैतर होगे शायदार समंदी बिजनस में मुनाफ़ा होगा अपने सहीवों की निरले में विस्यज मत दें यह आपके लिए जो कि आपके लिए फायदेमाद शाबिद होंगी आपको बदा दें क कि शरकारे शुवारत व्यक्तियों के लिए आपके उपर कोई महत्मूल कारे भारे आने के वुज़शे नोकरी शमंदी जिम्यदारियां आपका यश्मियों और अधिक बढ़ने वाली है और इसके उप्राहन दोस्तों यश्य में आपके के लिए जिम्होंगे आपके लोगों को कोई महत्मून अथर्टी भी शमिय परात हो सकती है और इसको प्राहन दोस्तों यश्मियों अगर आपकी लव लाइप को लगतर बात करें अर्थात आपके पारिवर एक जिवन की तो दोस्तों फ्रेम शमंदों में नजदिक्या आने वाली है पती पतनी के बहतर रहने वाले और इसको प्राहन दोस्तों यह आपके लव लाइप के लिए जिवन के आपको बता दे कि पती पतनी कि यह किसी बात को लेकर नौक जोंक तो रहेंगी किसी वह बाद बाद में शंती पुर्ण तरीके से उन्हें सुलजाने की कोशिच करें यह आपके बहतरों के साथ को श्मय वहतित करने से शमद में और अधिक मजबुती आएंगी तो इन पर भी आपको ध्यान देना चाहिए शाथे इंसे पारविर वातारण और बेश्वार्द पूर्ण बना रहेगा और इसको प्राहन दोस्तों यह में अगर आपके स्वास को लिकर बात तो अंत में आपका स्वास्थी होगा कभी-कभी मनोबल में कुछ कमी भी महसु होगी प्रतु जल्दी ही आप इसी जिद्धी पे उबर जाएंगे तो दोस्तों यह में आपको इन पर ध्यान देना चाहिए सभी चीज़ आपके स्वास्थी पहतरोंगे और साथी दोस्तों आपका भागिशाली रंगरेगा आश्मानी और भागिशाली अंकरेगा तीन